नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोग का Bihar SI Mains का रिवीजन बेहतर तरीके से आप कर रहे होंगे। लास्ट समय में एकदम जान लगा दीजिए और हाँ, आप सभी लोग पूरा ध्यान से पढ़िएगा और एक एक डाउट को क्लियर करते चलिएगा। आप सभी लोग का ये सामान्य हिंदी का सेट है, ठीक है। आप सभी लोग का डिमांड था कि सर सामान्य हिंदी का भी सेट चलाइए, क्योंकि इसमें भी पास होना है। क्या होता है ना कि आपको यहाँ पे तीस क्वेश्चन आपको यहाँ पे कम से कम सही करना है, तभी आपका जो जीएस का सेकंड पेपर है तभी आपका वो जज पाएगा। तो इस तरीके से आपका ये हिंदी का सेट में पंद्रह सेट जो है ये प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि आप सभी लोग पंद्रह सेट में कहीं ना कहीं अच्छा स्कोर कर पाएंगे, प्रैक्टिस भी बेहतर कर पाएंगे। तो अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो वहाँ पे आप जाएंगे ना तो टेलीग्राम को आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। आपको मैं हिंदी का पीडीएफ सेंड कर दूंगा, आप दोबारा हो सके तो उस पर बैठ के चर्चा कर सकते हैं, कौन-कौन क्वेश्चन आपको नहीं आया है या फिर आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए, ठीक है। आप अगर पढ़ेंगे तो आपको ही नॉलेज बढ़ेगा। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। निम्न में से सघोष व्यंजन कौन सा है? तो इसका उत्तर आपका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा, घ, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, भाषा की लघुत्तम सार्थक इकाई क्या होगी? थोड़ा सा सौ क्वेश्चन है तो फास्ट करेंगे, क्योंकि आप सभी लोग को ज़्यादा पढ़ना है। तो हिंदी का सेट लगाने के बाद भी आपको देखना है क्या-क्या नहीं आया है। तो इसका उत्तर आपका देखिए वर्ण हो जाएगा, यानी भाषा की लघुत्तम सार्थक इकाई आपका वर्ण होगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से ओ औ किस प्रकार के वर्ण हैं? तो आपको पता ही है ओ औ कंठ, यानी कंठ और ओट्स का प्रयोग करके ओ औ का प्रयोग यानी बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, रामचरितमानस की रचना किस भाषा में है? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी अवधी, ये तुलसीदास द्वारा किया गया है, ठीक है। कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है? द्विज का, तो देखिए इसका उत्तर आपका पांचवा का ऑप्शन सी हो जाएगा, सिंह हो जाएगा। इनमें से अमृत शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो करेक्ट आंसर आपका पीयूष हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आप सभी लोग देखिएगा कि इन सौ प्रश्न में से आप कितना क्वेश्चन कर पा रहे हैं, एक बार शुरू से लेकर अंत तक सेट जरूर लगाइएगा, ठीक है। केतु शब्द का समानार्थी नहीं है, तो आंसर आपका हो जाएगा चंद्रमा। अगला क्वेश्चन, कामायनी के रचनाकार कौन थे? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो कामायनी देखिए आपका हो जाता है जयशंकर प्रसाद का, ठीक है।
प्रेम सागर के रचनाकार, तो आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए, देखते हैं नौ का आंसर कौन सही करता है। अगला क्वेश्चन है टेन, अध्यक्ष शब्द में उपसर्ग क्या होगा? देखिए एक उपसर्ग होता है, एक प्रत्यय होता है। तो शब्द के आगे जो आपका लगता है उसको हम उपसर्ग कहते हैं। तो इस तरीके से अगर इसका उत्तर देखा जाए तो अधि हो जाएगा, अधि अध्यक्ष इसमें आपका होगा। अगला क्वेश्चन कि निम्न उपसर्गों में हिंदी का उपसर्ग इसमें से कौन सा नहीं है? तो इसका उत्तर देखिए ग्यारह का ऑप्शन बी हो जाएगा, अनु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपसर्ग रहित शब्द कौन सा होगा, इसमें यह प्रश्न आपका पूछा गया है। तो देखिए इसका उत्तर आपका कमल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कमल। अगला क्वेश्चन, उर्वशी महाकाव्य के रचनाकार पूछा गया है। तो वह उर्वशी आपको पता ही होगा, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर जी का है, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ज्ञाता शब्द में प्रत्यय होगा। देखिए प्रत्यय आपका शब्द के अंत में लगता है, तो आप सभी लोग याद रखिएगा ज्ञाता ता। तो इस तरीके से देखा जाए तो आपका चौदह का आंसर डी हो जाएगा, इसमें कोई ता नहीं दिया गया है तो इस तरीके से डी आंसर हो जाएगा। तैराक शब्द में प्रत्यय पूछा गया है, तैराक, तो इस तरीके से आंसर आपका आक हो जाएगा। देखिए जैसे आप शब्द पढ़ेंगे उसी तरीके से आपका आंसर मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अदरक शब्द का तत्सम शब्द पूछा गया है। देखिए एक तत्सम होता है और एक तद्भव होता है। जो तद्भव होता है वो आसानी से बोला जाता है, जो आपका तत्सम होता है वो संस्कृत भाषा में थोड़ा वो टेढ़ा ओढ़ा देखने को मिलता है। तो इस तरीके से अगर आप आंसर आंसर देखेंगे ना तो आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। देखिए आर्द्रक, इसका आंसर डी है, तो ये थोड़ा सा संस्कृत भाषा में आ जाता है, और जो तद्भव होता है वो सिंपल तरीके से बोल आप सकते हैं, ठीक है। खत्री शब्द का तत्सम शब्द कौन सा है? तो इसका उत्तर देखिए आपका बी हो जाएगा, क्षत्रिय। गोधूम शब्द कैसा शब्द है? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए तत्सम। अगला क्वेश्चन, तलवारी शब्द का तद्भव। तो अभी मैंने बोला ना कि तद्भव आपको आसानी से बोलने को पड़ेगा, तो इस तरीके से देखिए तलवारी, तो आप आंसर देखेंगे तो तलवार, तो इस तरीके से आप आंसर भी सही तरीके से निकाल पाएंगे बिना आपको पढ़े। अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप कोशिश करेंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। कीर्तिलता के रचनाकार कौन है? तो आंसर आपका हो जाएगा ज्योतिश्वर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उन्मूलन शब्द का विलोम क्या होगा? उन्मूलन शब्द का विलोम क्या होगा? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा रोपण। अगला क्वेश्चन है कि आहूत शब्द का विलोम पूछा गया है, आहूत, तो राइट आंसर देखा देखा जाए तो आपका अनाहुत हो जाएगा। विलोम भी पढ़ लीजिएगा। विद्यार्थी शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है? अगर आपको विद्या संधि विच्छेद का ट्रिक अगर देखना है तो आप सभी लोग यूट्यूब पे जाके gk with suraj संधि विच्छेद ट्रिक लिखेंगे ना तो आपको ट्रिक का एक वीडियो आएगा, उसको आप देख लीजिएगा, जरूर देखिएगा। आपको दो चार क्वेश्चन अगर संधि के विच्छेद से आता है तो आप उसको हंड्रेड परसेंट सही कर पाएंगे। तो इसका आंसर देखिए विद्याधन अर्थी हो जाएगा। आप देख करके पकड़ पाएंगे कि कौन सा संधि है। जैसे जिस तरीके से रमेश शब्द में संधि पूछा गया है तो वही आपको ट्रिक बताया गया है किस तरीके से आप पकड़ेंगे। देखिए रमेश तो ऊपर एक मात्रा दिया गया है तो आपका कौन सा मात्रा दिया गया है एक का, तो इसमें यण संधि हो जाएगा। अगर इसमें दो मात्रा दिया होता तो वृद्धि संधि हो जाती, अगर बड़ा का मात्रा होता तो दीर्घ संधि हो जाता। ठीक है, तो इस तरीके से आप आंसर कर पाते हैं। नयन शब्द में संधि बताना है, ये तो सभी को पता है, नयन आपका स्वर संधि है, तो आपका राइट आंसर देखा जाए तो ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, चिड़ीमार शब्द में समास होगा। तो चिड़ीमार का मतलब होता है चिड़िया को मारने वाला, तो इसका आंसर देखिए आपका द्वितीय तत्पुरुष हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पीताम्बर शब्द में समास होगा। पीताम्बर शब्द में समास आपका बहुव्रीहि सम, समास हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, चतुर्भुज शब्द में समास का कौन सा भेद है? अब देखिए कि समास में आप ये पॉइंट याद रखिएगा कि जिस तरीके से आपका समास चतुर्भुज आ जाए, त्रिकोण आ जाए, त्रिभुज आ जाए, और आ, होता है ना कि नंबर बाई, जैसे जिस तरीके से आप चतुर्भुज उदाहरण देख रहे हैं तो आपके दिमाग में एक डाउट मतलब नंबर आ रहा है कि चतुर्भुज यानी चार भुजा वाला कुछ होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप जब इस तरीके का उदाहरण देखेंगे समास में तो आप मारिएगा आंसर द्विगु समास, एकदम यही आंसर होगा ही। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गौरी शंकर शब्द में समास कौन सा होगा? तो गौरी शंकर, गौरी और शंकर। ठीक है, आंसर आपका 29 का देखा जाए तो आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, यशोदा शब्द का संधि यानी सही विच्छेद बताना है, संधि विच्छेद। तो यशोदा, यशोदा, तो करेक्ट आंसर आपका थर्टी का देखा जाए तो आपका क्या हो जाएगा, यशः धन दा। मनोयोग में संधि होगी, कौन सी? मनोयोग, तो आपको पता ही है आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा विसर्ग संधि। निर्धन शब्द में संधि विच्छेद क्या होगा? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका बी हो जाएगा, निहधन धन। ठीक है, भ्रमण गीत के रचनाकार बताना है, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी सूरदास। अगला क्वेश्चन, खड़ी बोली के चार आचार्यों में कौन नहीं है?
तो आंसर आपका हो जाएगा किशोरी लाल गोस्वामी, आंसर आपका डी हो जाएगा। विभत्सव रस का स्थायी भाव क्या है? विभत्सव रस का, तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा थर्टी फाइव का ऑप्शन बी जुगुप्सा घृणा, आंसर आपका बी हो जाएगा। इस करुण कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती है अलंकार होगा क्या? तो आंसर आपका देखा जाए तो अनुप्रास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूषण बसन बिलोक्य सिय के प्रेम बीबस मन कप पुलक तन में कौन सा रस होगा? तो आंसर देखा जाए तो आपका यहाँ पे श्रृंगार रस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, रसों की कुल संख्या कितनी होती है? तो रसों की कुल संख्या देखा जाए तो ग्यारह होती है। अलंकार के कितने प्रकार हैं? तो अलंकार के आपको पता ही है तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन से आप कमेंट करके बताइएगा, देखते हैं आपको कितना याद है। संचारी भावों की संख्या बतानी है, संचारी भावों की संख्या, तो देखिए इसका उत्तर आपका तैंतीस हो जाएगा। किस उपन्यास के लेखक प्रेमचंद्र नहीं है? तो देखिए आपका किस उपन्यास के प्रेमचंद्र नहीं है, तो देखिए रंगभूमि हो जाएगा, गोदान हो जाएगा, निर्मला हो जाएगा, लेकिन परीक्षा गुरु नहीं होगा। लोकायतन के रचनाकार बताना है, तो आंसर आपका हो जाएगा 42 का ऑप्शन सी सुमित्रानंद पंत। निहार के रचनाकार कौन है? तो निहार आपको पता ही होगा महादेवी वर्मा हो जाएंगे। राग दरबारी उपन्यास के लेखक कौन है? तो करेक्ट आंसर आपका श्री लाल शुक्ल हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, गंगा शब्द की सॉरी गंगा शब्द किस प्रकार की संज्ञा है? तो आंसर आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। शिक्षक शब्द में संज्ञा के प्रकार बताना है, तो आंसर आपका सी हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका दो प्रकार के होते हैं। घी दूध में कौन सा लिंग है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका 48 का ऑप्शन बी हो जाएगा पुल्लिंग। सामग्री का पुल्लिंग क्या होगा? तो इसका उत्तर आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो आप सम्राट मारिएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। वस्तु शब्द का बहुवचन क्या होगा? यानी वस्तु है तो अगर बहुवचन बनाएंगे तो आप किस तरीके से बनाएंगे तो वस्तुएं हो जाएगा। स्त्रियों के द्वारा गीत गाए गए में कौन सा कारक है?
आंसर आपका सी हो जाएगा कर्म। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। पश्चिमी व्यक्ति सदैव उन्नति करते हैं, यह वाक्य कैसा है? तो यह वाक्य देखा जाए तो सरल वाक्य है, आंसर आपका डी हो जाएगा। रचना दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो रचना दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो आंसर आपका तिरपन का सी हो जाएगा, आठ प्रकार के होते हैं। कुछ शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्या हैं? तो करेक्ट आंसर आपका देखा जाए तो आंसर आपका सी हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। यह घर मेरी सहेली का है, इसमें यह शब्द कौन सा विशेषण है? तो आंसर आपका हो जाएगा सर्वनामिक विशेषण। आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। रमेश को चाय पिलाओ, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? रमेश को चाय पिलाओ, तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा सकर्मक। कौशल चला गया, भूतकाल का कौन सा भाग है? तो इसका उत्तर देखा जाए तो सामान्य हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। वह रो रहा है, कह रहा है कि वह रो रहा है, यह वर्तमान का कौन सा भेद है? रो रहा है, तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे ना तो इसका उत्तर आपका अपूर्ण वर्तमान हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा। वह अचानक आ गया में कैसा क्रिया विशेषण है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा रीतिवाचक, करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? इनमें से आपका कौन सा शब्द है जो शुद्ध है? तो अनधिकार हो जाएगा, आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से अशुद्ध शब्दों का चयन कीजिए। अशुद्ध शब्द, तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी संन्यासी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में औद्योगिक विकास तीव्र गति से हो रहा है, तो औद्योगिक हो जाएगा, ठीक है, औद्योगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरों को क्या पड़ी है में दूसरा शब्द आपका क्या है? तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा सर्वनाम, आंसर आपका बी हो जाएगा। जिसमें तेज न हो, जिसमें तेज न हो निस्तेज कहलाता है, आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हाथ से लिखी पुस्तक की लिपि, हाथ से लिखी पुस्तक की लिपि, आंसर आपका पांडुलिपि हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस भूमि में कुछ पैदा न हो उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम बंजर कहते हैं, आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कानीन कहते हैं, आंसर आपका डी हो जाएगा।
आग बबूला होना मुहावरे का अर्थ क्या है? अगर कोई आग बबूला हो जाता है तो इसका मतलब आप समझ जाइए कि वह बहुत गुस्सा हो रहा है या फिर बहुत गुस्सा हो गया है। आम के आम गुठलियों के दाम कहावत का अर्थ क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोहरा लाभ। ठीक है, आंसर आपका डी हो जाएगा। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार आपके कौन हैं? तो करेक्ट आंसर आपका सेवेंटी का देखा जाए तो सी हो जाएगा Chandbardai. As is where is Hindi होगी, तो इसका आंसर देखा जाए तो आपका जैसे है जहां है। हार्ड एंड फास्ट रूल्स, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पक्के नियम। मेडन नेम, तो 73 का उत्तर देखा जाए तो आपका उत्तर यहाँ पे ए हो जाएगा पूर्व नाम। लीव ऑन एवरेज पे, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा औसतन वेतन छुट्टी। अगला क्वेश्चन है कि ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका उत्तर हो जाता है कम दिखाई देना। जो लोग कम दिखाई देते हैं उसको लोग बोलते हैं कि आप ईद के चांद हो गए हो। अगला क्वेश्चन है कि सरस्वती सम्मान प्राप्त नहीं है किसको? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी अज्ञेय, यानी कितनी नावों में कितनी बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञानपीठ पुरस्कार करता नहीं है इसमें से कौन? तो आपका 77 का उत्तर देखा जाए तो आपका ए हो जाएगा मीरा। साहित्य अकादमी हिंदी सम्मान लेखक कौन है? तो 78 का उत्तर आपका हो जाएगा केदारनाथ सिंह। अगला क्वेश्चन, चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 16। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र बताना है, ये तो सभी को पता ही होगा। 80 का उत्तर देखा जाए तो उदंत मार्तंड हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। प्रयाग से प्रकाशित होने वाला पत्र बताना है, तो इसका 81 का उत्तर देखा जाए तो आपका सी हो जाएगा हिंदी प्रदीप। हिंदी में कुल मिलाकर कितने सर्वनाम हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी 11। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी को राजभाषा की मान्यता दी गई है। आंसर आपका 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास हो जाएगा, डी राइट आंसर हो जाएगा। देवनागरी लिपि की उत्पत्ति है किससे? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ब्राह्मणी लिपि से, ए आंसर होगा। हिंदी की उत्पत्ति, हिंदी की उत्पत्ति देखा जाए तो आपका आंसर यहाँ पे शौरसेनी से हुई है, बी आंसर हो जाएगा। बिहारी हिंदी की बोली नहीं है, तो आंसर देखा जाए तो आपका बी हो जाएगा अवधि। अगला क्वेश्चन, ब्रज भाषा व्याकरण के लेखक कौन है? तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा मिर्जा खां, ए आंसर हो जाएगा। शकुंतला नाटक के रचनाकार कौन है? तो इसका उत्तर देखा जाए तो बी हो जाएगा Lakshman Singh, B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आषाढ़ का एक दिन किस विद्या की रचना है? 89 का उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा नाटक, याद रखिएगा सी उत्तर हो जाएगा। वर्त वर्तना वर्तनाकर के लेखक कौन है? वर्ण रत्नाकर। तो इसका उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी ज्योतिश्वर ठाकुर हो जाएगा। भारत भारती के रचनाकार बताना है। करेक्ट आंसर आपका मैथिली शरण गुप्त हो जाएगा, ए उत्तर हो जाएगा सभी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न वाक्यों में अशुद्ध वाक्य कौन सा है? निम्न वाक्यों में देखा जाए तो गंगा हिमालय द्वारा निकलती है, यह आपका शुद्ध सॉरी अशुद्ध वाक्य है। निम्न शब्दों में देशज शब्द कौन सा है? देशज। तो देखिए इसका उत्तर आपका फटाफट हो जाएगा। कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कंचन। रेलगाड़ी शब्द है कौन सा? देशज है, तत्सम है, क्या है बताइए। तो इसका उत्तर देखिए हो जाएगा संकर शब्द है। दशानंद कैसा शब्द है? तो दशानंद देखा जाए तो ये आपका योग रूढ़ शब्द है, बी आंसर हो जाएगा। लिफाफा शब्द किस भाषा का शब्द है? तो करेक्ट आंसर अरबी हो जाएगा। पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए? तो देखा जाए तो स्पष्ट भाषा होनी चाहिए, बी आंसर हो जाएगा। कार्यालयी पत्र में आवश्यक है, आंसर आपका ए बी दोनों हो जाएगा, पत्रांक संख्या दिनांक संख्या। प्रयोग की दृष्टि से शब्द के प्रकार बताना है, तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा तकनीकी। तो आप सभी लोग पीडीएफ Download कर लीजिए, आपको आंसर भी मिल जाएगा। एक बार रिवीजन दोबारा कर लीजिए ताकि आप सभी लोग का जो माइंड में सेट हो जाए अच्छा अच्छा क्वेश्चन। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं।